One day cricket world cup 2023 में भारतीय टीम ने ग्रुप स्टेज में सभी मुकाबले जीतकर फाइनल तक की राह तय की थी। फाइनल में भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच में भारतीय टीम को जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा था। वहीं मैच का परिणाम कुछ उल्टा ही निकल कर आया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में भारत को बेहद आसानी से सिक्स विकेट से हराकर ट्रॉफी जीती थी। अब पूर्व भारतीय क्रिकेटर mahommad Kaif ने भारतीय टीम के कप्तान rohit sharma और कोच rahul dravid पर पिच के साथ छेड़छाड़ का आरोप लगाया है। mahommad Kaif ने कहा, मैं वहां थ्री दिन तक ठहरा। फाइनल से पहले rahul dravid और rohit sharma लगातार थ्री दिन पिच का हाल जानने के लिए जाते थे। वो हर रोज करीब वन घंटे तक पिच को परखते और मैंने भी पिच को रंग बदलते देखा था। पिच को कोई पानी नहीं दिया जा रहा था और ना ही उस पर कोई घास थी। भारत ऑस्ट्रेलिया को एक स्लो पिच देना चाहता था और अगर लोग नहीं मानना चाहते तो मैं बता दूं कि यही सच्चाई है। Kaif ने कप्तान rohit sharma और कोच rahul dravid पर आरोप लगाते हुए कहा, कमिंस ने भारत के खिलाफ चेन्नई में हुए मैच से सबक लिया और समझा कि एक स्लो पिच पर शुरुआत में बल्लेबाजी करना कठिन होता है। फाइनल में कोई पहले फील्डिंग नहीं करता, लेकिन कमिंस ने ऐसा किया। वहीं हम पिच के साथ छेड़छाड़ करने में व्यस्त रहे। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर में 240 रन का स्कोर खड़ा किया था। हालांकि चेज करते समय ऑस्ट्रेलिया को भी मुश्किलें आईं, लेकिन ट्रेविस हेड की 137 और मार्नस लबुशेन की 58 रन की पारी ने पूरा मैच पलटकर रख दिया था। कमिंस का अनुमान सही था और शायद थोड़ा समय बीतने के बाद इसी कारण हेड और लबुशेन आसानी से शॉट्स लगा पा रहे थे। ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में सेवन ओवर शेष रहते सिक्स विकेट से जीत दर्ज की थी।